नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश आज 19 अगस्त दोपहर तीन बजे राजस्थान की खास खबरें। राजस्थान के मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने रक्षाबंधन पर महिलाओं को दो बड़े तोहफे दिए। सरकार ने रक्षाबंधन पर्व पर खोले हनुमान जी मंदिर में संचालित रोप वे में महिला दर्शनार्थियों को टिकट में 50 प्रतिशत की छूट देने का ऐलान किया। साथ ही जेसीटीएसएल की लो फ्लोर बसों में भी रक्षाबंधन पर महिलाएं निःशुल्क यात्रा कर रही हैं। इससे पहले सरकार ने रोडवेज बसों में फ्री यात्रा का आदेश जारी किया था। रक्षाबंधन पर्व के मौके पर खोले हनुमान जी मंदिर में संचालित रोपवे में महिला दर्शनार्थियों को टिकट में 50 प्रतिशत की छूट मिल रही है। रोपवे संचालित करने वाले कंपनी की ओर से यह ऑफर दिया गया है। कंपनी के निदेशक कैलाश खंडेलवाल ने बताया कि यह सुविधा सुबह आठ से शुरू हुई और रात आठ बजे तक मिलेगी। विनेश फोगाट ने रेसलिंग से संन्यास वापसी के संकेत दिए हैं। पैतृक गांव बलाली पहुंचने पर विनेश ने संन्यास के सवाल पर कहा कि जिस रेसलिंग को मैं छोड़ना चाहती थी या छोड़ दिया, मैं इस पर कुछ नहीं कह सकती। आज के प्यार से मुझे बहुत हिम्मत मिली है। पेरिस ओलंपिक में 100 ग्राम बड़े वजन से पेरिस ओलंपिक के फाइनल मुकाबले से डिस्क्वालीफाई होने के बाद विनेश ने संन्यास का ऐलान किया था। विनेश ने मेडल ना ला पाने पर कहा, ओलंपिक मेडल का बहुत गहरा घाव है, मुझे लगता है कि इससे उबरने में बहुत टाइम लगता है, मगर लोगों के प्यार से घाव भरने में हिम्मत मिलेगी। विनेश पेरिस से शनिवार को देश वापस लौटी। सुबह 11 बजे दिल्ली एयरपोर्ट से उनका काफिला 13 घंटे में उनके पैतृक गांव बलाली चरखी दादरी जिला पहुंचा। काफिले में 125 किलोमीटर दूरी तय की। किसी भी व्यक्ति का यह देश में सबसे लंबा रोड शो था। प्रदेश में चल रही चिकित्सकों की कमी को देखते हुए राज्य सरकार ने 522 जूनियर रेजिडेंट की सीधी भर्ती निकाली है। इनमें से 200 जूनियर रेजिडेंट अभी काम कर रहे हैं। इस कारण 322 की ही भर्ती की जाएगी। प्रदेश के चार मेडिकल कॉलेजों अजमेर, बीकानेर, कोटा व उदयपुर मेडिकल कॉलेज का चयन इस योजना के लिए किया गया है। सबसे अधिक पोस्ट कोटा के एक सौ बासठ व अजमेर जीएलएन में 150 पदों की जारी की गई है। शनिवार रविवार फाइव डे वीक के चलते अवकाश व आज राखी का अवकाश होने के कारण कल मंगलवार से आवेदन की भर्ती प्रक्रिया शुरू की जाएगी। ये सभी रेजिडेंट यूटीबी पर लिए जाएंगे। विभाग के शासन सचिव शिवशंकर अग्रवाल ने इसे लेकर चारों मेडिकल कॉलेजों के प्रिंसिपल को आदेश की प्रतिलिपि भेजकर मंगलवार से भर्ती प्रक्रिया शुरू करने के लिए कहा है।
सीएम भजनलाल शर्मा ने कहा कि रविवार के अलावा अन्य छुट्टियों पर भी भर्ती परीक्षा करवाई जाएंगी, इससे युवाओं को जल्द से जल्द रोजगार मिल सकेगा। उन्होंने कहा, हर क्षेत्र में भर्तियां निकलेंगी जहां भी आवश्यकता है। इसके लिए हमने पूर्ण रूप से कैलेंडर भी बनाया है, लेकिन हमने देखा है कि पेपर रविवार को होता है, क्योंकि पेपर कराने के लिए रविवार को हमें संस्थाएं मिल जाती हैं। सवाल उठा कि इतने जल्दी सभी परीक्षाओं के पेपर नहीं हो पाएंगे। हमने कहा बीच में जो छुट्टियां होती हैं उसका भी कैलेंडर बनाइए, लगातार छुट्टियों में भी पेपर करवाइए, जिससे हमारे युवाओं का जल्दी से जल्दी पेपर हो सके और परिणाम निकाल सकें, उन्होंने रोजगार दे सकें। सीएम ने यह बात सीकर में एक कार्यक्रम में जनसभा को संबोधित करते हुए कही। सीएम भजनलाल ने कहा, पिछले सरकार के शासन में युवा और उनके पिता की आंखों में आंसू रहते थे, पेपर लीक हो रहे थे। हमारी सरकार युवाओं से धोखा करने वालों को नहीं बख्शेगी। यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने कहा कि नरेंद्र मोदी सरकार यूनिफॉर्म सिविल कोड लाकर एक देश एक कानून की दिशा में आगे बढ़ना चाहती है, लेकिन कई राजनीतिक पार्टियां खुद को सेक्युलर मानने वाले लोग व विघटनकारी ताकतें अल्पसंख्यकों के अधिकारों का हनन हो रहा है जैसी बातें फैला रही हैं, जो सरासर झूठ है। इस कानून से अल्पसंख्यकों को बहुविवाह को प्रथा से तो मुक्ति मिलेगी ही, बल्कि संपत्ति के अधिकार की असमानताएं भी पूरी तरह से खत्म हो जाएंगी। देश में एक आधुनिक समाज की रचना करने में मदद मिलेगी। उन्होंने कहा कि यह सिलेक्टिव सेक्युलरिज्म से पारदर्शी सेक्युलरिज्म की ओर जाने का समय है। एक देश एक कानून बहुत जरूरी है। केंद्रीय संस्कृति और पर्यटन मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने यह बातें महाराणा प्रताप ऑडिटोरियम में आयोजित लॉ समिट 2024 में कही। जोधपुर में मंदिर के बाहर मां के पास सो रही तीन साल की मासूम को अज्ञात व्यक्ति उठाकर ले गया और उसके साथ दरिंदगी की। सुबह मंदिर के पास चारा बेचने वाली महिला ने ओढ़ने में लिपटी बच्चे को देखा और परिजनों को सूचना दी। मासूम गंभीर रूप से घायल थी। परिजनों की सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची और एफएसएल की टीम को भी बुलाया। पुलिस ने आसपास के इलाके के सीसीटीवी फुटेज खंगाले तो एक फुटेज में आरोपी बच्चे को गोद में उठाकर ले जाता नजर आया। पुलिस ने आरोपी को पकड़ भी लिया है। एसीपी अनिल कुमार ने बताया कि आरोपी बच्चे को आइसक्रीम दिलाने के बहाने ले गया। आरोपी उसे चौपासनी हाउसिंग बोर्ड सेक्टर 21 स्थित अपने घर ले गया और उसके साथ रेप किया। इसके बाद सड़क पर छोड़ गया। आरोपी आदतन शराबी है। उसका 19 साल का बेटा और उसकी पत्नी अलग रहते हैं। राजस्थान में भारी बारिश से हुए नुकसान के बाद कांग्रेस नेता सचिन पायलट ने राज्य सरकार पर निशाना साधा है। टोंक में अतिवृष्टि से प्रभावित क्षेत्रों का दौरा करने के बाद पायलट ने कहा कि सीएम के हेलीकॉप्टर दौरों से समाधान नहीं निकलता। विडंबना इस बात की है कि आपदा राहत का डिपार्टमेंट चल रहा है या नहीं, उसे कौन चला रहा है।
उल्लेखनीय है कि आपदा राहत मंत्री किरोड़ी लाल मीणा ने अपने पद से इस्तीफा दे चुके हैं। उनका इस्तीफा अभी स्वीकार नहीं हुआ है। पायलट ने कहा कि सरकार नीति बनाए, तुरंत धरातल पर बैठें, कर्मचारी गांवों में जाएं, तथ्यात्मक रिपोर्ट तैयार करें, सरकार तुरंत स्पेशल गिरदावरी ऑर्डर करे और किसानों को उचित मुआवजा दिया जाए। टोंक में बारिश से किसानों को काफी नुकसान हुआ है। पायलट ने सरकार से छोटी और सरल नीति बनाकर जल्द किसानों को पर्याप्त मदद करने की मांग की। राजस्थान लोक सेवा आयोग यानी आरपीएससी द्वारा खान एवं भूविज्ञान विभाग में भूवैज्ञानिक के 32 पदों एवं सहायक खनिज अभियंता के 24 पदों पर भर्ती प्रोसेस जारी है। इन पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन 22 जुलाई से शुरू किए गए हैं और कल 20 अगस्त 2024 की रात्रि 12 बजे तक किए जा सकते हैं। आयोग सचिव रामनिवास मेहता ने बताया कि शैक्षणिक योग्यता, वर्गवार वर्गीकरण, आवेदन प्रक्रिया एवं अन्य जानकारी संबंधी विस्तृत सूचना आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध है। ऑफलाइन आवेदन स्वीकार नहीं किए जाएंगे। परीक्षा तिथि तथा स्थान के संबंध में यथासमय सूचित कर दिया जाएगा। इसके अलावा सहायक अभियंता के 1014 पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन 12 सितंबर 2024 की रात्रि 12 बजे तक किए जा सकेंगे। बाड़मेर के बालोतरा शहर के सिनेमा हॉल के पीछे बागरी बस्ती में चार दिन पहले पत्नी के साथ हुई कहासुनी के बाद 10 माह के मासूम बच्चे की हत्या करने के मामले में शहर पुलिस ने आरोपी पिता को गिरफ्तार किया। वहीं दो साल का मासूम बेटा भी गंभीर घायल हो गया था। थानाधिकारी ओम प्रकाश गोदारा ने बताया कि 14 अगस्त की रात को बागरी बस्ती में पति पत्नी के बीच हुए झगड़े में दो मासूमों पर जानलेवा हमला कर गंभीर घायल करने की सूचना एएसआई हनुमाना राम को मिली। टीम ने तुरंत नाहटा हॉस्पिटल से घटना की जानकारी ली। इस दरमियान डॉक्टरों ने 10 माह के बेटे की मौत व 2 साल के बड़े बेटे के गंभीर घायल होने की जानकारी देने पर पुलिस ने पीड़ित पत्नी के पर्चा बयान लेकर आरोपी पिता सूरज निवासी बागड़ियों का धोरा बालोतरा को गिरफ्तार कर लिया। आरोपी से पूछताछ की जा रही है। सीकर के लक्ष्मणगढ़ में एनएच बावन पर पिकअप गाड़ी व बाइक में आमने सामने जोरदार भिड़ंत हो गई। हादसे में दो जनों की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि एक व्यक्ति घायल है। एएसआई महेश कुमार ने बताया कि लक्ष्मणगढ़ हाईवे के बागड़ी मोड़ के पास बालाजी मंदिर के आगे फतेहपुर की ओर से आ रही पिकअप गाड़ी व बाइक में आमने सामने जोरदार भिड़ंत हो गई, जिसमें बाइक सवार व पैदल जा रहे युवक मौके पर ही मौत हो गई। बाइक सवार मृतक 20 वर्षीय उमेश कुमार निवासी बहादुरस सीकर अपने गांव से फतेहपुर की ओर जा रहा था, जिसे लक्ष्मणगढ़ के पास पिकअप ने सामने से टक्कर मार दी। मृतक उमेश कुमार खिलाड़ी था। वहीं हादसे में पशु चराकर घर जा रहे युवक 24 वर्षीय भादरमल निवासी वार्ड दो लक्ष्मणगढ़ की मौत हो गई। फिलहाल पुलिस इन्वेस्टिगेशन कर रही है।
श्रीगंगानगर शहर में सिंह सभा गुरुद्वारे के पीछे दवाओं की होलसेल दुकान के संचालक अंकुर गोयल निवासी अंबिका एनक्लेव से शनिवार रात दो लाख रुपए की लूट के मामले का पुलिस ने खुलासा कर दिया। लूट की इस वारदात की योजना अंकुर की दुकान पर करीब पाँच छह माह पहले तक काम करने वाले एक युवक ने बनाई थी। चार युवकों ने पदमपुर रोड पर शमशान भूमि के पास के इलाके में अंकुर को घेर कर उस पर लाठी डंडों से हमला कर दिया। मारपीट कर उससे रुपयों से भरा बैग छीन लिया। बैग में दो लाख पाँच हजार रुपये थे। पुलिस ने घायल के पर्चा बयान के आधार पर मामला दर्ज कर जांच शुरू की और पुरानी आबादी निवासी 19 वर्षीय जतिन डागला, सुखवंत सिनेमा के पीछे रहने वाले 19 वर्षीय मोहम्मद अरमान और बस स्टैंड के सामने वार्ड इक्कीस शिव कॉलोनी के रहने वाले 20 वर्षीय मनीराम उर्फ सोनू को गिरफ्तार कर लिया। लूट की योजना उनके चौथे साथी केदार चौक निवासी मोहम्मद अमान ने बनाई थी। मोहम्मद अमान फरार है, उसकी तलाश की जा रही है।